नमस्कार दोस्तों, हम एयरक्राफ्ट को कैरी करने के लिए Aircraft Carrier की बात करते हैं, लेकिन क्या अंडर वाटर रहने वाली सबमरीन से भी एयरक्राफ्ट को लॉन्च किया जा सकता है? क्या खास है EA-18 growler fighter jet में, और क्या भारत भी इसी तरह की काबिलियत हासिल करने वाला है? ये सारी डिटेल्स जानेंगे इस वीडियो में।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है amit और मैं स्वागत करता हूं आपका amit updates चैनल पर।
तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबमरीन्स की बात करें तो इनसे किसी भी देश को एक ऐसा हथियार मिल जाता है जो चुपचाप पानी के नीचे ट्रेवल करते हुए दुश्मन के जहाजों तक पहुंच सके, टॉर्पीडो से उन्हें डिस्ट्रॉय कर दे और बचकर वापस आ जाए। दुनिया भर की नेवीज के पास अलग-अलग तरह की सबमरीन्स हैं। कुछ देशों के पास तो Aircraft Carrier भी है, लेकिन क्या किसी सबमरीन से एयरक्राफ्ट को लॉन्च किया जा सकता है? यानी क्या Underwateraircraftcarrier भी बनाए जा सकते हैं? तो जवाब है हाँ, जापान ने ऐसा करके दिखाया है। मिलिए जापान की i400 क्लास की सबमरीन से। आज के समय में भी दुनिया की किसी भी नेवी के पास ऐसी Aircraft Carrier submarine नहीं है, लेकिन आज से 75 वर्ष पहले जापान ने ऐसी टेक्नोलॉजी डेवलप कर ली थी। ये सारा आइडिया जापान के उस समय के commander in chief admiral Isoroku Yamamoto का था। इस सबमरीन को बनाने की शुरुआत कैसे हुई? America के पर्ल हार्बर पर जापान ने अटैक कर दिया था, तो जाहिर सी बात है कि कुछ समय के अंदर ही America इसका बदला लेने के लिए जरूर आएगा। हो सकता है कि जापान इस अटैक को ना झेल पाए, इसलिए यह प्लान बनाया गया कि America जापान पर अटैक करे इससे पहले ही जापान खास तरह की सबमरीन से America के बड़े-बड़े शहरों पर अटैक कर देगा। इसी काम के लिए तैयार की गई i400 क्लास की सबमरीन्स 6500 टन वजनी 122 मीटर लंबी ये सबमरीन्स दुनिया की सबसे बड़ी सबमरीन थी। डीजल इलेक्ट्रिक टेक्निक से कभी भी इससे बड़ी सबमरीन नहीं बनाई गई। जब काफी वर्षों बाद न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन बनाई जाने लगी, तब जाकर i400 क्लास की सबमरीन से बड़ी सबमरीन बनाई जा सकी। 35 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलने वाली i400 submarine की रेंज इतनी ज्यादा थी कि यह दुनिया में किसी भी देश पर अटैक करके वापस जापान आ सकती थी। इस सबमरीन की ताकत जानते हैं। इसमें 3 सियरन सी प्लेन्स को रखा जा सकता था। अब ये सी प्लेन्स लॉन्च कैसे किए जाएंगे? तो इन्हें सबसे पहले ऊपर एक ट्यूब में पहुंचाया जाता था, वहां इन्हें स्टीम कैटापुल्ट से टेक ऑफ करवाया जाता था। यह उसी तरह का कैटापुल्ट सिस्टम था जिसके तहत अमेरिकी Aircraft Carrier पर fa 18 super hornet जैसे फाइटर जेट्स को टेक ऑफ करवाया जाता है।
एक सी प्लेन को मात्र 15 मिनट में लॉन्च कर दिया जाता था। ये सी प्लेन 1000 किलोमीटर दूर जाकर दुश्मन के ऊपर 800 केजी की मिसाइल्स या टॉर्पीडो लॉन्च करके वापस आ जाते थे। वापस आने पर अपने फ्लोट्स के माध्यम से ये सी प्लेन्स पानी के ऊपर ही लैंड करते थे। फिर इस खास सबमरीन से एक क्रेन ऊपर उठती थी, इन्हें पानी से उठाकर सबमरीन के ऊपर रख देती थी, जहां से इन्हें खास कंपार्टमेंट्स में वापस स्टोर कर लिया जाता था। इस सबमरीन में नेवल जहाजों की तरह तीन वाटरप्रूफ कैनन भी लगी हुई थी। i400 submarines में एनाकोइक कोटिंग भी दी गई थी ताकि यह सबमरीन दुश्मन देश के जहाजों और सबमरीन्स के सोनार सिस्टम की वेव्स को एब्जॉर्ब कर ले। इससे इस i400 submarine को ट्रैक करना बेहद मुश्किल हो जाता था, यानी एक तरह से यह स्टेल्थी फीचर वाली सबमरीन थी। बाकी सभी सबमरीन से अलग i400 में दुश्मन के एयरक्राफ्ट को ट्रैक करने वाला रडार भी लगा हुआ था। इस खास सबमरीन में आठ हैवीवेट टॉर्पीडो लॉन्च ट्यूब्स भी थी जो दुश्मन के बड़े-बड़े नेवल जहाजों को डिस्ट्रॉय कर सकते थे। यानी कुल मिलाकर जापान के पास ऐसा सीक्रेट हथियार आ चुका था जिसका तोड़ किसी भी देश के पास नहीं था। इसके सी प्लेन्स के द्वारा America के ऊपर इस तरह की इन्फेक्टेड फ्लीज मिसाइल्स को गिराने की तैयारी हो चुकी थी, जिससे वहां पर प्लेग फैल जाता और लाखों लोग मारे जाते। लेकिन इससे पहले ही America ने जापान को पूरी तरह से घेर लिया था। जापान इस लड़ाई को हार चुका था और जिस काम के लिए ये i400 class की सबमरीन्स बनाई गई थी उसे कभी पूरा नहीं किया जा सका। America ने जापान को हराने के बाद कुछ 24 सबमरीन्स को अपने कब्जे में ले लिया था, जिसमें i400 class की तीन सबमरीन्स भी थी। i400 class की कुल 18 सबमरीन्स बननी थी, लेकिन कम समय होने की वजह से मात्र तीन ही पूरी हो पाई थी। इस बेहद खास टेक्नोलॉजी को सोवियत यूनियन भी हासिल करना चाहता था। America किसी भी हालत में इनकी टेक्नोलॉजी को किसी और देश को पता नहीं लगने देना चाहता था। जब सोवियत यूनियन की टीम इन aircraft carrier submarines के इंस्पेक्शन के लिए आ रही थी तो America ने इन तीनों i400 class की सबमरीन्स को टॉर्पीडो से डिस्ट्रॉय कर दिया और सोवियत यूनियन को उस जगह का पता ही नहीं बताया जहां ये पानी के नीचे पड़ी हुई थी। सन 2005 में एक i400 class की सबमरीन्स के अवशेष मिले। दूसरी ऐसी सबमरीन का अवशेष हवाईयन आइलैंड के पास 2013 में और तीसरी को 2015 में लोकेट कर लिया गया। सभी को बेहद गहरे पानी में टॉर्पीडो से डिस्ट्रॉय करके डुबोया गया था। जरा सोचिए, अगर उस समय न्यूक्लियर अटैक की वजह से जापान की हार नहीं होती तो जापान ऐसी टेक्नोलॉजी के दम पर आज कहां होता।
वीडियो के अगले भाग में चलते हैं। अक्षय जी का सवाल है कि क्या भारत EA-18 growler जैसा फाइटर जेट बना सकता है? यदि हाँ तो इसके लिए सबसे सुटेबल फाइटर जेट कौन सा होगा? दोस्तों EA-18G growler एक मॉडिफाइड दो सीट वाला FA 18 super hornet fighter jet ही है, लेकिन यह ग्रोवलर एयरक्राफ्ट कुछ ज्यादा ही खास है। कैसे? इस ग्रोवलर एयरक्राफ्ट में A N oblique A L Q two hundred eighteen wide band receiver लगे हैं, जो दुश्मन के नेवल जहाजों की लोकेशन, उनके एयर डिफेंस सिस्टम की एग्जैक्ट लोकेशन बिना अपने मेन एएसए रडार को ऑन करे हुए भी हासिल कर सकते हैं। इससे होगा क्या? इससे इनकी लोकेशन दुश्मन के जहाजों को नहीं मिल सकेगी, जबकि इन्हें एग्जैक्टली पता होगा कि दुश्मन के जहाज और उनके एयर डिफेंस सिस्टम कहां पर हैं। इसके बाद AGM eighty eight anti radiation missile को लॉन्च करके दुश्मन के ट्रैकिंग रडार और एयर डिफेंस सिस्टम को डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है। सिर्फ इतना ही नहीं, इसमें एक बार में ही पांच तक A L Q ninety nine jamming pod लगाए जा सकते हैं। इनका काम है साथ चलते हुए F A eighteen super hornet को ट्रैक करने के लिए जो रेडियो वेव्स दुश्मन की तरफ से भेजी जा रही हैं उन्हें जैम कर देना। इससे F A eighteen super hornet को निशाना नहीं बनाया जा सकेगा, लेकिन ये खुद EA-18 growler की सुरक्षा में आसानी से दुश्मन के एसेट्स को मिसाइल से डिस्ट्रॉय करते हैं और वापस चले जाते हैं। अगर फिर भी जैसे तैसे दुश्मन का कोई fighter jet EA-18 growler के नजदीक आता भी है तो उसके लिए इसमें दो M one twenty B V R missiles भी लगी हुई हैं। दोस्तों, अमेरिकी नेवी के F A eighteen super hornet fighter jets ना ही स्टेल्थी हैं और ना ही ये सबसे तेज स्पीड वाले हैं, लेकिन जब इन्हें EA-18 growler की इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सुरक्षा मिल जाती है तो फिर ये एक तरह से स्टेल्थी भी बन जाते हैं। दुश्मन के ट्रैकिंग रडार और एयर डिफेंस सिस्टम इनका कुछ नहीं बिगाड़ पाते हैं। EA-18 growler को America के साथ साथ ऑस्ट्रेलियन एयरफोर्स भी इस्तेमाल करती है। अब भारत की बात करते हैं। भारत के फाइटर जेट्स में छोटे जैमिंग पोर्ट तो लगे हैं, लेकिन ये उस लेवल की प्रोटेक्शन नहीं दे सकते हैं जो इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर के लिए ही डेडिकेटेड EA-18 growler दे सकते हैं। इसी कमी को दूर करने के लिए डीआरडीओ ने बनाया है एएसपीजे यानी एडवांस्ड सेल्फ प्रोटेक्शन जैमर। यह सिस्टम भी उसी तरह से परफॉर्म करता है जैसे EA-18 growler में लगे ALQ ninety nine jamming ports करते हैं। एक फाइटर जेट को बचाने लायक पूरी प्रोटेक्शन देने में यह एएसपीजे सिस्टम पूरी तरह से सक्षम है। दोस्तों, अक्षय जी ने सवाल पूछा था कि भारत का कौन सा सुटेबल फाइटर जेट है जिसमें EA-18 growler की तरह ही कैपेबिलिटीज लगाई जाएंगी, तो इसका जवाब है कि सुखोई 30 MKI से बेहतर और कोई ऑप्शन हमारे पास नहीं है। अब भारत भी ग्रोवलर एयरक्राफ्ट की तरह ही इस तरह के मल्टीपल जैमिंग पोर्ट्स को सुखोई 30 एमकेआई में लगाने की तैयारी कर रहा है। इससे यह साथ चल रहे दूसरे फाइटर जेट्स को सुरक्षा कवच प्रदान कर सकेगा। सुखोई 30 एमकेआई को ही इस काम के लिए क्यों चुना गया है? क्योंकि इसकी रेंज 3000 किलोमीटर से ज्यादा है। यह हैवी जैमिंग पोड को आसानी से ले जा सकता है। इसकी स्पीड भी 2500 किलोमीटर पर आवर तक है, जिससे यह हर तरह के दूसरे फाइटर जेट्स के साथ बना रह सकता है। यानी अब भारत के पास भी जल्दी ही EA-18 growler जैसी कैपेबिलिटीज आ जाएंगी। दोस्तों, उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।